हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है मेरे चैनल Investment Yogi पर। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाइए और उसके बाद नोटिफिकेशन में ऑल का बटन जरूर दबाइए ताकि आपको मेरे नए नए वीडियोस के नोटिफिकेशन हमेशा मिलते रहें। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, Dixon Technology ने अपना एनुअल रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया है और साथ ही साथ एनुअल रिजल्ट के साथ साथ उन्होंने Dividend Declaration की भी घोषणा की हुई है। आज इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट Analysis करेंगे Dixon Technologies के पूरे के पूरे रिजल्ट पर और उसके बिजनेस के फ्यूचर आउटलुक पर। तो इस वीडियो में बने रहिए और अंत तक इस वीडियो को देखना ना भूलिए। अब अगर बात करते हैं इनके एक शॉर्ट हाईलाइट्स की, जो इनका फाइनल अकाउंट्स है उसके शॉर्ट हाईलाइट की बात करते हैं तो क्वार्टर एंडेड रिजल्ट 31 मार्च 2022 को इन्होंने रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन दिखाया हुआ है कि वो 40% बढ़ गया है, दो लाख पंचानवे हजार दो सौ पचहत्तर लाख यानी कि उनतीस सौ बावन करोड़। और EBIDTA जो कि बारह हजार दो लाख है, जो कि उनचास परसेंट बढ़ा हुआ है। और ये बढ़ा जो ये कंपैरिजन कर रहे हैं ये 31 मार्च जो है ये 21 से ये कंपैरिजन कर रहे हैं। प्रॉफिट बिफोर टैक्स आठ हजार छह सौ नवासी लाख जो कि बयालीस परसेंट ऊपर है। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यानी नेट प्रॉफिट 6,313 जो कि तिरालीस परसेंट के ऊपर बता रहे हैं। और फाइनेंशियल ईयर जो 31 मार्च 2022 यानी एक साल का जो ये परफॉर्मेंस बता रहे हैं, इसमें बता रहे हैं कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन छियासठ परसेंट बढ़ा हुआ है, EBITDA तैंतीस परसेंट बढ़ा हुआ है और पीबीटी यानी प्रॉफिट बिफोर टैक्स सत्रह परसेंट बढ़ा हुआ है और net profit, profit after tax वो उन्नीस परसेंट बढ़ा हुआ है। तो इस तरह से कंपनी ने अपने हर एक मोर्चे पे क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात की जाए और या फिर ईयर ऑन ईयर की बात की जाए, दोनों में ही अच्छा परफॉर्मेंस दे करके रिजल्ट डिलीवर किया हुआ है। बाकी एस्पेक्ट्स पर बात करते हैं डिटेल में। यहां पर इन लोगों ने ये डिक्लेरेशन किया हुआ है कि दो रुपए पर equity share face value of rupees two each, यानी हर एक आपके शेयर पे जो इनका फेस वैल्यू है दो रुपया ही है और उस पर दो रुपए ये Dividend की डिक्लेरेशन साल 2021 और साल 2022 यानी कि 21-22 फाइनेंशियल ईयर के लिए कर रहे हैं, यानी कि Dividend जो है वो 100% की घोषणा इन्होंने की है। फ्रेंड्स, अगर डिटेल में इस रिजल्ट को देखा जाए तो 31 मार्च 22 और 31 दिसंबर क्वार्टर ऑन क्वार्टर मतलब जस्ट पीछे वाले क्वार्टर से यहाँ कंपैरिजन किया जाए तो एक लाख छाछठ हजार नौ सौ बहत्तर यहाँ रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन और इसके पहले वाले दिसंबर क्वार्टर में दो लाख आठ हजार नौ सौ इक्यावन यानी थोड़ा सा इसमें गिरा हुआ है। और टोटल इनकम एक सड़सठ दो दो नौ पिछले वाले क्वार्टर में एक अच्छा परफॉर्मेंस आपको दिखाई दे रहा है। टोटल एक्सपेंसेस एक लाख बासठ हजार और इसके पिछले वाले क्वार्टर में दो लाख चार हजार एक सौ छिहत्तर यानी कि इसको हम कहेंगे दो हजार इकतालीस करोड़। आप देखिए यहाँ पे फाइनेंस कॉस्ट भी इनका है, इंटरेस्ट कॉस्ट जो कि है नौ सौ चौवन, पिछले बार आठ सौ अट्ठाईस था। और इसके बेसिस पे अगर आप exceptional profit before exceptional item and tax चार हजार आठ सौ तैंतीस लाख है और इसके पहले वाले क्वार्टर में चार हजार आठ सौ पैंतीस, यानी कि ओवरऑल जब यहां से ये कंपैरिजन कर, आप करते हैं तो यहां पे कोई विशेष फर्क नहीं हुआ है। इसी को अगर हम आगे बढ़ाते हैं और ये देखते हैं कि प्रॉफिट बिफोर टैक्स के बाद टोटल टैक्स एक्सपेंसेस जो टैक्स इनका देना था वो तेरह सौ तीस लाख और इसके पहले वाले क्वार्टर में तेरह सौ दो लाख और net profit for the period इस क्वार्टर का जो लास्ट क्वार्टर है वो पैंतीस सौ तीन है और उसके पहले वाले का पैंतीस सौ तैंतीस है। तो इन्होंने कंफर्टेबली कंट्रोल्ड कर लिया सिचुएशन को, इवन इफ की जो सेल है वो कम हुई। अब अगर आप इस थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी टू और थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी वन को कंपेयर करते हैं तो साल दर साल वाले क्वार्टर से, ये तो पिछले क्वार्टर से इसका कंपैरिजन था, अब पिछले क्वार्टर से इस क्वार्टर को और पिछले साल के इसी क्वार्टर को कंपेयर करेंगे तो भी सेल आपको गिरती हुई दिखाई दे रही है। इसके पहले वाले साल में एक लाख चौरासी हजार और अभी एक लाख सड़सठ हजार और प्रॉफिट यहाँ पर बिफोर टैक्स छह हजार एक सौ छाछठ लाख था, जो कि यहाँ नेट प्रॉफिट के रूप में आप देख रहे हैं चार हजार चार सौ बावन, यानी कि ईयर ऑन ईयर जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर ये जो कंपैरिजन है लास्ट क्वार्टर से, यहाँ पर भी नेट प्रॉफिट आपको गिरता हुआ दिखाई दे रहा है। अब ओवरऑल साल दर साल का कंपैरिजन करें, एक एक साल का, एक साल मतलब थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी टू को खत्म हुए फाइनेंशियल ईयर और थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी वन को खत्म हुए फाइनेंशियल ईयर में क्या स्थिति थी पूरे साल का। तो पिछले साल इन्होंने पांच लाख सड़सठ हजार छह सौ निन्यानवे लाख का माल बेचा, और यानी टोटल इनकम जिसमें कि रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन पांच लाख सड़सठ हजार है, ज्यादा इनका अदर इनकम नहीं है, जो कि एक अच्छी बात है। अब इस साल यानी जो ट्वेंटी टू को खत्म हुआ साल है उसमें सात लाख अड़तालीस हजार सात सौ तीन, यानी कि यहाँ पर एक बढ़ोतरी यहाँ पे आपको दिखाई दे रही है। एक्सपेंसेस पिछले साल पांच लाख सैंतालीस हजार था, जो कि बढ़ करके सात लाख अट्ठाईस हजार हो गया है। और प्रॉफिट बिफोर टैक्स करीब करीब वही फिगर है, जो नेट प्रॉफिट है वो भी आपको उसी तरह से दिख रहा है। बात यहाँ पे सीधे हम करते हैं ईपीएस। ईपीएस जो हमारा पिछले इस, इस क्वार्टर का है वो है पांच रुपए पंचानवे पैसे, जस्ट दिसंबर वाले क्वार्टर का छह रुपए दो पैसे, और अगर मार्च के पिछले वाले मार्च से कंपेयर करे, करा जाए तो सात रुपए छाछठ पैसे, जो कि कम हुआ है। इस साल का जो ओवरऑल ईपीएस है वो पच्चीस रुपए तिरसठ पैसे है। पिछले साल खत्म हुए जो था थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी वन को उसका छब्बीस रुपए चौदह पैसे था। इसी तरह से प्रॉफिट में थोड़ा सा मार्जिनली जो है कमी आई है, उसका ही आपको प्रभाव ईपीएस पे होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये आपको यहाँ पर फ्रेंड्स अगर बैलेंस शीट के आकार की बात की जाए, एसेट्स और लायबिलिटीज की स्थिति की बात की जाए, तो आप यहाँ पे ये देख सकते हैं कि थर्टी फर्स्ट मार्च ट्वेंटी टू को बयासी हजार अठारह लाख का एसेट्स आपको दिखाई दे रहा है नॉन करंट एसेट्स में, और इसके पहले जो स्थिति थी वो थी बावन हजार चार सौ सत्ताईस लाख। और करंट एसेट्स को अगर इसमें मिला दिया जाए तो टोटल एसेट्स दो लाख बहत्तर हजार पांच सौ पचासी लाख और इसके पहले वाले साल में दो लाख इकतालीस हजार आठ सौ निन्यानवे लाख। अगर आप इसके बाद लायबिलिटी साइड की तरफ चले तो लायबिलिटी साइड में आपको दिखाई देगा बोरोइंग, जो कि पांच हजार छह सौ अड़तीस लाख था और इस साल बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। लीज लायबिलिटीज भी बढ़ रही है, तो ओवरऑल कंपनी बोरोइंग पर के फ्रंट पे थोड़ी सी थोड़ी थोड़ा लोन लेते हुए दिखाई दे रही है। शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज, जो करंट लाइबिलिटीज में शॉर्ट टर्म लाइबिलिटीज है वो थोड़ा गिरते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर कंपनी की वेबसाइट पे आप देखते हैं, मेन्यू में देखते हैं, तो आपको यहाँ पे कई सारे डिविजन्स दिखाई देते हैं। इनके कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स के डिवीजन है, होम अप्लायंसेस के डिवीजन है, लाइटिंग सॉल्यूशंस के, मोबाइल फोन्स के, सिक्योरिटी सर्वेलेंस सिस्टम के, रिवर्स लॉजिस्टिक के, मेडिकल इलेक्ट्रॉनिक्स के और सेट टॉप बॉक्स के। फ्रेंड्स, ये करते क्या है बेसिकली, आपने देखा कि ये जो डिविजन्स है, consumer electronics, home appliances, lighting solution, mobile phone, security, ये मतलब जितने भी इनके ये आपको डिविजन्स दिखाई दे रहे हैं, इनका अपना खुद का कोई भी ब्रांड आपको मिलता हुआ नहीं दिखाई देगा। तो ये करते क्या है, ये दूसरों के लिए प्रोडक्ट को बनाते हैं। बड़ी बड़ी कंपनियों कंपनियां इनकी क्लाइंट्स हैं और उसके लिए ये प्रोडक्ट बनाते हैं और क्वालिटी प्रोडक्ट बनाते हैं और उनको सप्लाई देते हैं। यानी हो सकता है कि आपका जो मोबाइल फोन हो या आपका जो लैपटॉप हो, आपके घर में जो कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स की चीजें हो, वो Dixon के यहाँ बनी हुई हो और आपको ये पता ही नहीं, क्योंकि भाई आप जो ब्रांड यूज कर रहे हैं आपको पता है कि ये उसका है, जबकि कंपनियां इनसे बनवा रही हैं। फ्रेंड्स, कंपनी के बाजार के परफॉर्मेंस की बात की जाए तो इस समय ये जो शेयर है वो तीन हजार सात सौ पचपन रुपए का चल रहा है, लेकिन अभी इसने हाल ही में काफी लंबी दौड़ चलाई चलाई थी। मार्केट कैपिटलाइजेशन बाईस हजार करोड़ रुपए, यानी कि लार्ज कैप कंपनी में आ गई है। एज I said कि ये दूसरों के लिए मैन्युफैक्चर करती है, इनके पास प्रोडक्ट पोर्टफोलियो ढेर सारे हैं, जैसे कि कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक या से लेके मोबाइल फोन, लैपटॉप, ये सभी चीज में महारत हासिल किए हुए हैं। इनके बिजनेस के फंडामेंटल्स जो है वो काफी स्ट्रांग है। इनके मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात की जाए तो कुछ सालों तक ये साइडवेज पैटर्न में चलने वाली कंपनी आपको दिखाई दे रही है, लेकिन उसके बाद जो इसने दौड़ लगाई है कि उसके बाद ये अब थोड़ा सा रिलैक्स होते हुए आपको दिखाई दे रहा है। छह सौ पांच परसेंट का इसने ऑल टाइम रिटर्न अभी दिया हुआ है और अभी ये शेयर मात्र दो हज़ार सत्रह में ये कंपनी लिस्ट हुई दिखाई दे रही है। पांच साल का भी जो परफॉर्मेंस होगा वही मैक्सिमम परफॉर्मेंस होगा, क्योंकि एज I said कि दो हज़ार सत्रह में ही ये कंपनी लिस्ट हुई थी। एक साल के परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो यहाँ पे आप रेड दिख रहा है, यानी कि यहाँ से कंपनी करेक्ट होते हुए यहाँ पे आई हुई है। ये वाला पॉइंट आपको करीब पांच हजार रुपए के आसपास दिख रहा है। पांच हजार तक ये कंपनी ने दौड़ लगाई थी और उसके बाद ये मार्केट के अप्स एंड डाउन में ये नीचे गई हुई है। क्वालिटी कंपनी है, नीचे गई हुई है। तो 52 वीक हाई अगर आप देखते हैं तो पांच हजार भी नहीं, छह हजार दो सौ तिरालीस पे ये अभी गया हुआ था और इस समय ये थर्टी सेवन हंड्रेड पे आकर के आपको मिल रहा है। फ्रेंड्स, छह महीने के रिटर्न की बात करेंगे तो ये छब्बीस परसेंट माइनस है। एक अपॉर्चुनिटी हो सकती है अगर आपको इसके बिजनेस मॉडल में इंटरेस्ट है, अगर आपको लगता है कि ये कंपनी सस्टेनेबल रहने वाली है तो यहाँ पर एक एसआईपी stock के रूप में आप इसको कंसीडर कर सकते हैं। एक महीने में भी इसने छह परसेंट का माइनस रिटर्न दिया हुआ है। तो ओवरऑल अगर हम बात करें आज के मार्केट प्राइस की अगर बात करते हैं तो सैंतीस सौ पचपन रुपए और एक ही दिन में आज आपको दिखाई दे रहा है कि ये शेयर एक ही दिन में आज नौ परसेंट से भी ऊपर यानी करीब करीब दस परसेंट ये मार्केट क्योंकि आज अच्छा, अच्छा था तो दस परसेंट के आसपास एक ही दिन में आपको उछलते हुए दिख रहा है। तो आपको इस दस परसेंट नौ परसेंट के ऊपर नीचे से मतलब नहीं होना चाहिए, मतलब ये होना चाहिए कि आप जिस कंपनी में इन्वेस्ट कर रहे हैं उसका बिजनेस कैसा लगता है, उसका जो बिजनेस मॉडल है वो शॉर्ट टर्म में और लॉन्ग टर्म में दोनों में ही वो कैसा चलने वाला है, उस हिसाब से आपको आपको इसमें निवेश करने की सोचनी चाहिए। अगर आपको लगता है कि ये कंपनी इन्वेस्ट करने के लायक है और इसका बिजनेस जो है वो लॉन्ग टर्म में सस्टेनेबल रहने वाला है तो आप जरूर इसको कंसीडर करिए अपने पोर्टफोलियो में रखने के लिए। But one thing is very very clear कि ये स्टॉक काफी ज्यादा वोलेटाइल स्टॉक है, जबरदस्त वॉल्यूम के साथ ऊपर नीचे ये स्टॉक करता है। आप देख सकते हैं कि 52 वीक के अंदर ही बासठ सौ रुपए से ये इस समय आज 10 परसेंट बढ़ने के बाद भी सैंतीस सौ पचपन रुपए आया है। तो इस तरह से तीन सौ तीन सौ तेईस रुपए अगर आप इसमें से निकाल देंगे तो करीब चौंतीस पैंतीस सौ रुपए, चौंतीस सौ रुपए पे ये ओपन हुआ और आज ये सैंतीस सौ पचपन रुपए चला गया। इसका मतलब वोलेटिलिटी के लिए अगर आप तैयार हैं इस स्टॉक के, यानी ये स्टॉक आसानी से 30-40% करेक्ट हो सकता है, 30-40% ऊपर भी जा सकता है। तो काफी वोलेटाइल स्टॉक है। बट अगर आप कंसीडर करना चाहते हैं किसी भी कंपनी को कि कैसी है, क्या उसमें हमें इन्वेस्ट करना चाहिए पैसा, तो आप उसके बिजनेस को जरूर समझें, उस बिजनेस के हिसाब से आप उसमें इन्वेस्ट करने की कोशिश करें। मैंने यहाँ पे आपको उसके फाइनेंशियल रिजल्ट्स, मार्च क्वार्टर और साथ ही साथ एनुअल कंसोलिडेटेड हाईलाइट्स और स्टैंड अलोन दोनों दिखाए। कंपनी की वेबसाइट पर ले जाकर मैंने दिखाया कि कंपनी के कितने वर्टिकल्स हैं, कितने कंपनी कितने वर्टिकल में दूसरों के लिए प्रोडक्ट्स बना रही है। उसी के हिसाब से आपको फैसला लेना है कि, कि आपको क्या शेयर में इन्वेस्ट करना है या फिर आपको अवॉइड करना है। I hope friends की Dixon Technologies पर जो आज का ये कंप्लीट Analysis था ये आपको Dixon टेक्नोलॉजी के बारे में कंप्लीट अवेयर कराएगा और एक राय बनाने में मदद करेगा कि इस कंपनी को कंसीडर करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। Thank you friends, I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक करिए, कमेंट करिए और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करना ना भूलिए। Thank you so much friends.